हेलो एब्रिवन रेटिने के डिजिटल प्लेटफर्म पर आपका हार दिख स्वागत वंदन और अगनन दन है हर बार की तरह इस बार भी मैं आपके लिए पार्ट थर्ड लेकर आया हूँ जैसे हमने पार्ट फर्स्ट और सेकेंड में जो इंपोर्टेंट पैरामीटर्स करेंट अपडेट नॉलेज़ करेंट जेनरल नॉलेज़ जो की ब्यापम ग्रूप फाइब में पूछा जाता है वेसे ही आज एक और थर्ड क्लास हम केरियोन कर रहे हैं मद्यप्रदेश प्रोफेशनल एक्जामिनेशन बौड ग्रूप फाइब ने जो भरती निकाली नर्सिंग आफिसर के लिए ये क्लास आपको 25 नॉविंबर को जो एक्जाम होने जा रहा है उसको क्रेक करने में और आपको सेलेक्शन में बहुत हेल्प करेंगी सो हम क्लास को करियोन करते हैं हर बार की तरह इस बार भी इस पॉजिटिव मोटिवेशन और थॉट के साथ में क्लास को क्यरियोन करेंगे सो हीर यू कैन्सी एवरिवन कि दवंग क्लास दवंग N.C.Q. क्लास पार्ट थर्ड को हम देखेंगे कितनी खुब सुरत बात कही है किसी ने कि कांटों पर चलने वाले अपने मंजिल पर जल्दी पहुँचते हैं कि कांटों पर चलने वाले अपने मंजिल पर जल्दी पहुँचते हैं क्योंकि कांटे कदमों की रफ्तार बढ़ा देते हैं किसी ने कितनी खुब सूरत बात कही है यहाँ पर कि काटों पर जो लोग चलते हैं वो अपनी मंजीर बहुत जल्दी पहुँच जाते हैं क्यूं कि काटे चुबते हैं चुबते हैं तो हमारी रफतार तेज हो जाती है तो आप समझ जाना यदि आपकी लाइफ में कोई प्रोब्लम आ रही है यह बहुत सारे डिफिकल्टीज को फेस करके आप आगे बढ़ रहे हैं तो आप समझ जाएगा कि आपका सिलेक्शन ज्यादा दूर नहीं है बहुत नियरेस्ट है तो देफिनेटली यू रीच तो यह देस्टिनेशन अंडरसंड ओके देखे हार्मोनल मैथर्ड इस है देखे हमने बोला हार्मोनल मैथर्ड इस है यह हमारी क्या है फैमिली प्लानिंग की मैथर्ड इसको हार्मोनल मैथर्ड कहते हैं आप आप देखिए हार्मोनल मैथर्ड क्या हम कॉंडम को कहेंगे 9 क्या हम माला डी को कहेंगे या माला आइन को कहेंगे YES or NO I will give two more options जेली जेली को बोलेंगे या फिर हम कॉपरटी को बोलेंगे बदाए विच इस दराइट आँशर क्या हम कॉंडम को बोलेंगे बच्छो क्या हम मालाडी या मालायन को बोलेंगे क्या हम जेली को बोलेंगे क्या हम कोपर्टी को हार्मोनल मैथट्स बोलेंगे बताएगा सो बच्छो देखिए यहाँ पर बोला हार्मोनल मैथट्स आप यदि हम कोई हार्मोन भी इंजिक्ट कर रहे हैं या तो बच्चो वह ओरल होगा, या फिर इंजिक्टेबल होगा, तो हार्मोनल मैथट्स कॉंडॉम होगी? नहीं, तो यह कॉंडॉम तो नहीं होगा, क्योंकि कॉंडॉम क्या है बच्चो, एक फिजिकल मैथट्स है, यह होगा हमारा फिजिकल मैथट्स, ओफ कॉंट्रासेप फिर हमने बोला यहां पर कि माला एन और माला डी तो मैंने आप से कहा था कि माला डी और माला एन माला एन एन डीनोट करता है बच्चों नी सुल्क नी सुल्क अधर्वाइस फ्री ओफ कोस्ट डी फोर दुकान यह सोप्स तो आपको यह क्या मिलेगी वित मनी मतलब पेसे के साथ में मिलेगी यदि माला एन की बात करें बच्चे तो कभी आपको भूलना नहीं है फ्री ओफ कोस्ट जितने भी हमारे गुवर्मेंट के सेंटर्स हैं आंगनवाडी हैं प्राइमरी हाल सेंटर्स हैं कम्यूटी हाल सेंटर्स हैं डिस्टिक हॉस्पिटल्स हैं मेडिकल कॉलेज हैं या फिर हाल टेंट बेलनेस सेंटर जिसको सब सेंटर के नाम से भी जानते हैं हर जगे अब free of cost में माला इन मिलीगा लेकिन माला D आपको government center में नहीं मिलेगा यह आपको सिर्फ दुकान पर मिलेगा soap पर मिलेगा, medical store पर मिलेगा तो यह हम क्या होगा बच्चा यह होगी हमारी tablet यह tablet हम हमेशा tablet जो होती है और अली लिया जाता है तो हमारा answer right क्या होगा? Mala N and Mala D It is in a hormonal methods of the contraception Do you understand? Yes अब बात करें जेली तो जेली हम क्या करेंगे? Physically apply करते हैं तो यह भी क्या है? Physical methods है copper T copper T क्या है बच्चो? IUCD है IUCD मतलब intrauterine contraceptive device intrauterine मतलब inside the uterus हम उसको place कर रहे है insert कर रहे है uterus के अंदर इसलिए हमने बोला intrauterine फिर हमने बोला contraceptive मतलब contraception का यह type से और एक ऐसी device जो हम uterus के अंदर insert करते है that is called as IUCD और copper T do you understand? okay so यहां तक clear है आप मैं आपको आप से ही बताऊँ आप बच्चो कि कौन-कौन से जो topics हैं बहुत important role play करेंगे तो यह आपका हो गया बच्चो right answer that is mala D और mala N okay आप मैं आपको बता दूँ कि यदि आप से पूछे family planning के types कितने है या contraception के types कितने है तो देखिए यदि मैं बात करूँ family planning तो family planning it is in a process to regulate the pregnancy to avoid unwanted worth तो यहां पर क्या है to क्या करता है family planning यहां पर बच्चो करता है to regulate pregnancy pregnancy को regulate कराने का काम करता है दूसरा to avoid unwanted worth मतलब बच्चो यहां पर यह जो दूसरा points के रहे to avoid unwanted worth it means बच्चो आप हमेशा याद रखना unwanted worth suppose कभी किसी को couples को baby नहीं चाहिए तो उसको avoid करने के काम भी family planning कर then to avoid तो ब्रिंग आउट वंटेड वर्थ तो ब्रिंग आउट वंटेड वर्थ वंटेड वर्थ तीसरा points तो ब्रिंग आउट वंटेड वर्थ जब आपको बच्चा चाहिए जब आपको प्रग्नेंसी कंसीब करना है जब बेभी आपको कंसीब करना है आप कर सकते हैं ती वर्थ फवर्थ वर्थ व्राव प्स्रादिब वर्थ वैड अरवाश ख माँड व्र्थ वनटेड ओग्ठ वर्थ शOR दोожд에는 वर्थ गानीन वर्थ दिवने वर्थ दो ओग्ञट वर्थ झट लिर उग्रवाशने दिट अव्रवाशनें तो रेगुलेट दा इंटर्बल्स बिट्वेन प्रेगनेंसीज ड्यू आप दूसरी बार हुई उसके जो बीच का जो ड्यूरेशन है इसके बीच का जो इंटर्वल है मिनिमम इसको रेगुलेट करने का काम भी फामली प्लानिंग करती है इसलिए कहता है कि फर्स्ट प्रेगनेंसी के बाद मिनिमम आफ्टर थ्री इयर्स के बाद में सकंड चैल होना है first year का बेबी, three years का गेब, then second baby that is the meaning of four points to regulate the interval between the pregnancy so these are the objectives you can say these are the objectives of the family planning or otherwise we can say it is a definition of family planning okay so understood family planning it is in a process and to regulate the pregnancy to avoid unwanted worth to bring about wanted worth to regulate the interval between the pregnancy do you understand everyone? okay अब हम बात करें तो मैं आपको बता रहा हूँ family planning या फिर contraceptive methods contraceptive method आब आप से पूछे बच्चो कि what are the types of contraceptives? only there are two methods तो बच्चो first method is that and second method is that first होगा बच्चो temporary method temporary method दूसरा बच्चो क्या होगा? permanent method permanent method तो आपने देखा कि contraceptive methods या family planning methods या contraception methods कितने types की? दो दो भी कौन सी? temporary और permanent इसको दो को के से याद रखोगे? temporary, permanent मतलब TP के नाम से understood आप ये temporary methods भी यहाँ पे क्या हो गई? दो हो गई एक यहाँ पे आपको TV याद रखना है TV टेलिविजन नहीं है TV means T indicate करेगा बच्चे ये ट्यूवेक टॉमी और B indicate करेगा बच्चो आपको बैसेक टॉमी ठीक है? तो ये आपको permanent methods of family planning only there are two first ट्यूवेक टॉमी second बैसेक टॉमी ट्यूवेक टॉमी suppose ये आपका यूटरस आपका नहीं मतलब किसी लेडी का यूटरस ये उसका फिमरी ये उसका ओबरी आप हमने बोला ट्यूवेक टॉमी मतलब ट्यूव तो ये ट्यूव है इसको हम बोलते हैं फैलोपियन ट्यूब इसको बोलते हैं हम फैलोपियन ट्यूब understand अब बोला Tomy तो Tomy का बर्ड वच्चों मतलब होता है कट मतलब उसको काट के निकाल देना या रिमूबल या फिर आप कह सकते हैं इसको रिमूबल What is the meaning of Tomy तो Tomy means रिमूबल किसका रिमूबल किया हमने ट्यूब का कॉन सी ट्यूब fallopian tube उसको हमने क्या बोला tube with Tommy do you understand इस tube को हम क्या करते हैं यहाँ से cut करके निकाल देते हैं या फिर इस tube को हम यहाँ पर tie करके इसे block कर देते हैं दोनों तरफ से तो क्या होगा यहाँ से ovum का जब ovum release होता है फिमरी cage करके उसको एमपूला में रख लेती है इधर से आपके भाई साब इस्पम पोश्टे हैं तो इस्पम जा परके आपका यहां पे जो ओवम बेठा होता है उससे मिल जाते हैं जब यह दोनों मिल जाते हैं ओवम प्लस इस्पम का मिलाप हो जाता है तो क्या हो जाएगा बच्छो जा जाएगोट बना तो क्या हो जाएगा फर्टिलाइजेशन ने पहले फर्टिलाइजेशन हुआ तब जाएगोट बना जाएगोट से क्या बन जाएगा एंब्रोई बन जाएगा एंब्रोई से यह बन जाएगा फीटस ठीक है तो यह प्रोसेस जब होगी नहीं इनको कट करक तो फिर क्या हो जाएगा जिसको हम क्या बोलेंगे ट्यूबेक्टोमी इसलिए ट्यूब बोलते हैं इसलिए हमें सब फीमेल में हम बोलते हैं बच्छो नल बंदी लेकिन मेल में हम क्या बोलेंगे नस बंदी Suppose ये अब हम बात कर रहा है ये concept clear है tubectomy का अब हम basic tummy देखें ये आपके क्या हो गए testis ये हो गई आपकी best difference और ये हो गई आपका क्या penis ये जो junction है इसको हमने बोला prosted gland ये आपके testis है ये best तो ये best difference क्या है इसको हम बोलते हैं बच्छो best difference आप इनको ही कट कर दिया जाता है ये कट करके tie कर दिया जाता है तो जब बेस difference है बेस क्या है एक बेन है नस है इसलिए इसको बोलते हैं हम नस बंदी Is that clear? अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर temporary methods में only physical methods में कौन कौन सी methods होंगी वो और फिर हम एक ही class एक बार लेंगे family planning की तो उसमें आपको हम पूरी चीज़े बताएंगे फिर family planning से बनने वाले जितने भी question होंगे life में आप कोई साभी exam देंगे तो हम retina के digital platform पर आप से promise करते हैं यहाँ पर आप से मैंने class start करने के पहले भी कहा बच्चो कि यहाँ पर quality के साथ कोई भी compromise नहीं किया जाता है तो यहाँ पर जिसके बाद में आप कोई भी exam यदि आप देते हैं तो family planning से बनने वाले जितने भी most important question होंगे पूरे cover किया जाएंगे आज sort में हम cover कर रहा है temporary, temporary में देखिए बच्चे total 4 methods होती है permanent में 2 होती है, 2 भी मैंने आपको बताई कौन सी होती है तीसरा होगा बच्चा, intrauterine और fourth जो होगा मेरे बच्चे वो होगा आपका natural methods okay, barrier methods में आपको तीन method होती है एक होती है physical methods दूसरा होता है बच्चो आपका chemical methods physical methods में जो भी आप physically apply करेंगे like condom वो होगा या फिर chemical में आप जो भी jelly apply करते हैं diaphragm apply करते हैं cervical cape आप यूज़ करते हैं उस सब को हम क्या कहते हैं बच्चो आप यहाँ पर कह सकते हैं उनको chemical methods hormonal methods हमेसा बच्चो आपको याद रखना है orally होगा या फिर injectable होगा यह हमेसा आप याद रखिएगा आप orally में भी बहुत सारी की template हो सकती है मैंने कहा आपको malady हो सकती है malayan हो सकती है साथ में ऐसी unwanted pills है once a month pill है many pills are available it will comes under the hormonal method जैसे injection की बात करें तो dumpa करके एक injection आता है तो हम कल एक class carry on करेंगे उसमें आपको पूरा family planning full detail मैं आपको बताया जाएगा जैसे आपसे retina के digital platforms है जो भी हम promise करता है definitely वो हम follow करता है और ये quality of content आपके in front of you deliver किया जाएगा so hormonal methods मैंने आपको बताया आप I indicate करता है IUCD में जैसे copperty वगिरा आता N मतलब होता है बच्चो natural methods so these are the methods यदि अगर बात करें तो copperty किसका था तो copperty है IUCD का jelly की बात करें तो ये है chemical methods chemical methods में भी किसका है barrier methods का mala N, mala D की बात करें तो बच्चे ये क्या होगी हमारा hormonal methods और ये है physical methods condom understand ओके ये पूरा content समझ में आ रहा है बच्चो आपको ओके so बच्चो यहाँ पे next question the first epidemiologist is नहीं पहले ही बताया था who is the father of epidemiology here you can see everyone John Snow है क्या या फिर Sir Francis Gelton है क्या या फिर सुसूरता है या फिर हमारा Hippocrates give me right answer first epidemiologist या फिर first epidemiologist otherwise you can say who is the father of epidemiology Hippocrates है John Snow है Sir Francis Gelton होंगे या फिर सुसूरता होंगे देखे मैं आपको बता दूँ देखे सुसूरता मतलब देखे इस S indicate करता है बच्चो यह होंगे यहाँ पर father of surgery सुसूरता कौन है Surgery के पापा है मैं आम ऐसा कहता हूँ वच्चो सब के पापा होते हैं और बाप बाप होता है बेटा बेटा ही होता है बाप की जगा कोई नहीं ले सकता तो यहाँ पर who is the father of surgery सुसूरता then who is the father of medicine that is Hippocrates यहाँ पर आप से पूछे father of medicine तो आपको बच्चो answer क्या होगा Hippocrates ओके लेकिन Sir Francis Galton अब आपके पास only you have two options A and B Give me right answer ना B भी नहीं होगा B देखिए यह होगा बच्चो B है father of bio statisticians बाइव इस्टेटिस्टिस्क अब आपके पास एक ही options है जोन इसनो जोन इसनो कौन है first epidemiologist कह सकते है या modern medicine epidemiologist कह सकते है या फिर आपके सकते father of epidemiology understood अब epidemiology the word is derived from the Greek word epidemiology का meaning क्या होगा बच्चो बो मैं आपको बता देता हूँ epidemiology का meaning होता है it is in a branch it is in branch of medical fines which which treats epidemic ठीक है epidemiology क्या है sorry epidemiology क्या है epidemiology it is in a branch of medical science देखें यहां पे लिखा branch of medical science which treats अब किसको treat करती है किसको treatment करती है epidemic जहां भी particular area में बिमार लोगों की संक्या particular disease से बढ़ जाती है उसको control करने के लिए उसको treat करने के लिए उसको cure करने के लिए हमको epidemiologist की ज़रुबत हो या फिर उसको हम क्या कहते है epidemiology do you understand okay अब यहां पर आगे दूसरी slides में आपको बताऊँगा देखेंगो right answer is that is John Snow आप में बताऊँगा epidemiology क्या है so epidemiology बच्चो epidemiology is derived from already I told it is in a Greek word Greek word से हुआ है साथ में EP मतलब only जो Greek word है बच्चो वो होंगे आपके three sorry यहां पर three Greek words होंगे EP upon and the people तो EP EP मीन्स होता है upon and demos demos मीन्स बच्चो क्या होगा people or district or logos means होगा study तो here you can see everyone कि मैं आपको बता दूँ यहां पर कुछ sorry for the technical error की बज़े से ही है यहां पर जो word है वो अच्छे से नहीं आ रहा है तो मैं बता दूँ आपको epidemiology is derived from the three Greek word three में one two three पहला होगा हमारा EP upon and logos आप हमें से याद रखना बच्छो जहां logos word आ जाए logi word आ जाए जैसे biology microbiology psychology sociology जतने भी word आ जाए logi means study तो logi का meaning ही होता है बच्छो study अब हमने बोला EP EP means upon and EP means upon होगा बच्छो and sorry यहाँ पर demos लिखना था मुझे यहाँ पर EP demos and people EP means upon okay EP means क्या होगा बच्छो upon होगा demos means क्या होगा people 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 यहाँ पर आप कह सकते हैं district तो बच्छो यहाँ पर आप देख सकते हैं EP means upon demos means demo आपने सुना ओगा demo लेना है किसका demo लेना है किसी particular इंसान का लेना है तो वो people एक particular district में रहने वाले people हो सकते हैं उनका लेना then study logos means study तो इसका मतलब ही क्या है it is in a study of इसका meaning ही क्या है it is in a branch of medical science or it is in study of disease अब बच्छो epidemiology का meaning क्या होगा it is in a branch of medical science and it is in a study of disease जब इस people में जितनी भी जो people हैं या district में surrounding area में जितने भी लोग रह रहे हैं उनके उपर जब हम ये study करेंगे किस के उपर करेंगे जो disease की study करेंगे उसी को हम क्या बोलेंगे बच्छो epidemiology बोलेंगे do you understand epidemiology is derived from the three Greek birds EP, EP means upon demos, demos means people and third logos logos means study to study upon the people that is known as epidemiology do you understand okay so यहां पर यह हमारा epidemiology clear है then आप आप देखें already I have told epidemiology means the study of disease in the human population where they live the human or people or the candidates or the life humanly यह human population यहां पर कोई human population रह रह रही है और उनकी disease का हम study कर रहे हैं उसको हम कहेंगे epidemiology do you understand okay then next बच्चो आप बहुत important questions जो आपके सामने हैं इस क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा the first things that the nurse must ensure when baby a head comes out देखे कितनी खुबसूरत बात है first things बढ़ा आपको याद रखना है पहली things क्या देखना है आप nurse को देखना है as a nurse as a future nursing officer as a nursing officer आपको क्या करना है जब भी baby का head comes out hope कहां baby हमने किसको बोला जिस mother's के baby बहार आ रहा है mother's के uterus से बहार आ रहा है जैसे यदि उसका head बहार आएगा तो nurse की क्या responsibility होगी या आप एक future nursing officer है तो what is your responsibility when the head comes out from the vagina or from the uterus what you will do I will give four options which one is the correct the code is intact the code है बच्चे की जो गर्वनाल है वो intact होगी क्या या फिर no part of the code is encircling the body's neck दो वो code है बच्चे बच्चे वो code जो है उसका कोई भी part body की neck से circling होगा क्या encircling होगा वो हमको देखना है third the code is still attached to the placenta या वो code अभी भी placenta से अटेच है या फिर the code is still pulsating या वहां से pulsating हो रही so you have only four options A, B, C and D which one is the correct? give me answer fast देखो बच्चो जब भी normal delivery होती है या फिर कोई भी operation से delivery होगी सबसे पहले हम baby का head comes out होता है vagina से या abdomen से सबसे पहले हम head में बच्चे को क्या देखेंगे code या गर्भनाल तो नहीं है that is the right answer B is the right answer तो हम देखेंगे ये baby का head आप इस head में कहीं वो code तो नहीं है in case code है और baby का हमने mechanism of labor apply किया जिसमें आप engagement पढ़ते हैं इफेस्मेंट पढ़ते हैं internal rotation of the shoulder ये सब चीज़े पढ़ते हैं तो उस समय जदी code है तो baby को क्या हो जाएगा baby की death हो सकती है बरत आस्पेक्सिया हो शकता है baby breathe नहीं कर पाएगा baby सांस नहीं ले पाएगा death हो सकती है तो इसलिए हमको जब भी आफ तो as a future nursing officer as a nursing officer that is your responsibility first of all you have to check कि code यहाँ पर तो नहीं है गर्वनाल यहाँ पर पूरी उसके surrounding तो नहीं है encircling तो नहीं हो रही देखिए circling बोला है circle यह ऐसा होता है यह उसका head है तो कई वहीं पर तो circle नहीं बन गया encircling तो नहीं हो रही है तो यहाँ पर कोई भी part मतलब no part of the code मतलब code का कोई भी part encircle नहीं है or body's connect में that is right answer do you understand everyone so this is your right answer no part of the code is encircling body's connect next questions अब बच्छा हो the nurse is aware that the most common assessment finding in a child with ulcerative colitis बच्छा हो यदी बच्छे को यदी colon में ulcer है वो colon large intestine का colon हो सकता है colon हमारे चार होते हैं transverse colon ascending colon descending colon or sigmoid colon do you understand suppose यह आपका यहाँ पर यह आपका यह लार्ज इंट्रेस्टाइं अब हमने बोला यहाँ पर colitis मतलब colon के अंदर क्या है inflammation and infection in the colon अब colon है अमारे पास चार यह होता है बच्छो आपका ascending colon ascending colon यह होगा बच्छो आपका descending colon confuse नहीं होना है ascending के सामने होगा descending colon और फिर लास्ट में बच्छता है आपका sigmoid colon sigmoid colon फिर यह जो है इसको हम बोलते है transverse colon तो only you have four colon ascending colon second descending colon transverse colon and the sigmoid colon only there are four colon transverse ascending descending and sigmoid अब यहाँ पर बोला है colitis colitis का meaning में आपको बता दूँ यहाँ पर and infection in colon अब colon के अंदर क्या है यहाँ पर inflammation होगा infection होगा आप बोला हमने ulcerative अब यहाँ पर भी हो सकता है ulcer इदर भी हो सकता कहीं भी होगा concept के लिए है तो most common assessment finding as a nerve आपकी क्या होगा तो this is the options these are the options first intense abdominal cramps यदि ऐसा हुआ तो बड़ी बच्चे को चाइल्ड है उसको abdominal cramps होगा क्या या फिर प्रोफ्यूस डाइडिया होगा बच्चे को lose motion होगे या फिर anal fissure होगा या फिर abdominal distinction होगा विच्वन इस डाइड करेक्ट आंसर देखे अब्डोमिनल क्रांप्स तो होगा नहीं क्यों कि यहां पर हम stomach की बात नहीं कर रहे हैं बात हम कर रहे हैं कोलोन में कोलोन में भी कौन सा large intestine के कोलोन तो यह abdominal cramps तो होगा नहीं तो abdominal cramps नहीं हुआ तो abdominal distension का तो सवाल ही नहीं उठता है वो हो गई नहीं अब आपके पास only you have two options ना बच्चा नहीं सी भी नहीं होगा होगा तो profuse diarrhea देखिए मैं आपको बता दू कि large intestine आपके जित्ते भी sodium potassium और water का reabsorption का का काम होता है large intestine का जब हमारी colon के अंदर inflammation है, infection है, ulcerative colitis है तो हमारी large intestine क्या करेगी water का reabsorption नहीं करेगी और बच्चे को क्या होने लगेगा डाइरिया हो जाएगा तो watery form में यह डाइरिया profuse diarrhea होगा अब हम देखेंगे कि वो profuse diarrhea किसको बोलते हैं which one is the correct that is B is the correct answer and profuse diarrhea is the correct answer then severe diarrhea की अगर हम बात करें तो इसमें इसमें होगा blood and mucus, profuse diarrhea is different, severe diarrhea is different and यदि हम crons disease में देखें बच्चो तो यहाँ पर जो आपका severe diarrhea है, severe diarrhea के अंदर content आपको मिलेगा जब किसी को ज़रोस से ज़्यादा दस्त होने लगते हैं तो bleeding होगी with stool और mucus होगा तो वो क्या होगा, severe diarrhea लेकिन crons disease की अगर हम बात करें, crons disease में diarrhea जो होगा, semi solid होगा, इसके जो content होगे तो mucus, mucus के साथ में पस होगा, लेकिन blood नहीं होगा, आप से बोता देता हूँ, मैं severe diarrhea severe diarrhea में आपको देखने को मिलेगा, बच्चो, blood and pus ठीक है, that is the main sign and symptoms of severe diarrhea, do you understand? Okay, can we go for next questions? Okay, so, हमारी और आपकी retina nursing academy आपके लिए 7th November से, बच्चों मैं बता दूँ, 7th November से, offline बोच, offline batch, start करने जा रहा है, इसके अभी new batch के लिए registration open है, तो आप retina nursing academy का google app से, google play store से आप retina nursing academy app डाउनलोड कर सकते हैं, और वहां से आप for further information कर सकते हैं, साथी या फिर retina के halpline number पर आप call कर सकते हैं, for more information, तो ये 7th November 2022 को एक offline batch start होने जा रहा है, तो इसके लिए अभी registration open है, इस registration को confirm करने के लिए आप यहाँ पर call कर सकते हैं, या फिर coaching को visit कर सकते हैं, अपना registration करा सकते हैं, ये offline batch आपको help करेगा, MPCHO, MPPEB, यानि ब्यापम, और EMS, North State, ESIC, DSSB, Railway, BHU, PNST, GNST, LGPGI, JIPMR, Pondicherry, और बहुत सारे से competitive exam हैं, उसमें आप क्या कर सकते हैं, क्रेक कर सकते हैं, ये हमारे मद्ध प्रदेश का पहला ऐसा digital platform है, जहां पर आपको quality of content deliver किया जाता है, यहां पर जेपूर, दहली, इवन दहली के साथ में, कोटा और राजिस्थान, जेपूर, जोधपूर, भौपालेंस, की experience faculty के द्वारा यहां पर class conduct करवाई जाती है, और उस class में बहुत important session, important topic, important content, important quality of content deliver किया जाते हैं in front of you, भौपाल, मद्ध प्रदेश में, पहली ऐसी coaching है, और जो अपने digital platform के माध्यम से आपको सुचित करने जा रही है, तो बने रहीएगा, next, दूसरी चीज़ यह है कि आपके लिए यहां पर, ब्यापम, group 5, या फिर जिसको आप कहेंगे, MPPV, मद्ध प्रदेश professional examination board, group 5 को crack करने के लिए, हमारी nursing academy ने test series launch किये, बच्चों, इस test series को आप buy कर सकते हैं, या तो आप Google Play Store के माध्याम से Retina Nursing Academy का एप डाउनलोड करेंगे, उसके माध्याम से कर सकते हैं, अनिता आप Retina के help line number पर phone पर पर पेटियम कर सकते हैं, उसके बाद में आप test series को वाई और purchase कर सकते हैं, और आप MPA ब्यापम में select हो सकते हैं, ओके, तो मिलता है फिर next part 4 में, MPPB, मध्यप्रदेफ, Professional Examination Board, ब्यापम Group 5 बने रहे हैं आप Retina Nursing Academy के साथ, Retina Nursing Digital Platform से आप से promise करता है, कि यहाँ पर quality of content और ज्यादा से ज्यादा आपको selection देखने को मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत. झाल से सक्टी हैं, मिलको से साथ, और ज्यादाओ, जय हो के साथ, जय हैकि रहे लिए मिलता हैं,